पेर्नोड रिकॉर्ड इंडिया ने 200 मिलियन डॉलर तक के निवेश के साथ nagpur में माल्ट स्पिरिट डिस्टिलरी स्थापित करने के लिए महाराष्ट्र सरकार के साथ एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए। यहाँ प्रतिदिन साठ हजार लीटर ताजा माल्ट स्पिरिट का उत्पादन किया जाएगा और यह भारत में सबसे बड़ी डिस्टिलरीज में से एक होगी। इससे क्षेत्र के सामाजिक आर्थिक परिदृश्य में परिवर्तन आएगा और पेर्नोड रिकॉर्ड इंडिया का यह निवेश स्थानीय समुदाय की वृद्धि और विकास में मुख्य भूमिका निभाएगा। वाइन और स्पिरिट उद्योग में विश्व की अग्रणी कंपनी पेर्नोड रिकॉर्ड इंडिया ने आज महाराष्ट्र के nagpur में अपनी माल्ट स्पिरिट डिस्टिलरी स्थापित करने के लिए महाराष्ट्र सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। nagpur के औद्योगिक क्षेत्र बुट्टेबोरी में स्थित यह डिस्टिलरी भारत की सबसे बड़ी माल्ट स्पिरिट डिस्टिलरी में से एक होगी। यह समझौता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मेक इन इंडिया पहल में योगदान देने के लिए पेर्नोड रिकॉर्ड इंडिया द्वारा इस दशक में 200 मिलियन तक का निवेश करने की योजना का एक हिस्सा है। इस एमओयू पर हस्ताक्षर महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, महाराष्ट्र के उद्योग मंत्री उदय सामंत, महाराष्ट्र के उत्पाद शुल्क मंत्री शंभुराज देसाई और मुख्य सचिव उद्योग डॉक्टर हर्षदीप कामले की उपस्थिति में किए गए। इस अवसर पर जिन दून, CEO Pernod Ricard India, Prasanna Mohile, head राष्ट्रीय कॉरपोरेट मामले पेर्नोड रिकॉर्ड इंडिया और Gagandeep Sethi, senior VP integrated operation Pernod Ricard India भी उपस्थित थे। पेर्नोड रिकॉर्ड इंडिया का यह डिस्टिलरी शुरू हो जाने के बाद यहां 700 से 800 लोग रोजगार प्राप्त करेंगे। ये रोजगार न केवल डिस्टिलरी के निर्माण चरण के दौरान बल्कि संयंत्र के चालू होने के बाद भी उत्पन्न होंगे। इसमें एक तत्कालिक प्रभाव तो पड़ेगा ही, साथ ही एक रिपल प्रभाव भी उत्पन्न होगा जिसमें पूरे क्षेत्र में परोक्ष रोजगार के अवसर भी पैदा होंगे। भारत में एल्कोबेव उद्योग में ग्लोबल लीडर पेर्नोड रिकॉर्ड समूह में एक महत्वपूर्ण बाजार है। पेर्नोड रिकॉर्ड इंडिया न केवल देश में निवेश करने के लिए प्रतिबद्ध है बल्कि किसानों पर ध्यान केंद्रित करते हुए स्थानीय समुदायों के लिए रोजगार के अवसर और कौशल विकास के अभियानों को भी प्रोत्साहित कर रहा है। इस परियोजना के माध्यम से पेर्नोड रिकॉर्ड इंडिया द्वारा हर साल पूरे देश में किसानों को पचास हजार टन तक जौ खरीदी जाएगी। जाने वाले समय में कंपनी उद्देश्य महाराष्ट्र राज्य में जौ खेती की क्षमता का विकास कर किसानों की आय बढ़ाने के लिए सरकार के साथ मिलकर काम करना है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।